Hi ma'am.
अरे मम्मी मम्मी मम्मी।
मम्मी जी कैमरे में आ जाइए।
जाऊंगी वहाँ पे क्या हो रहा है क्या नहीं। आ, मेरा ससुराल है डेफिनेटली मैसूर। मैं मैसूर जाऊंगी तो उनके घर जाने वाली हूँ। एक बार जाऊँ तो सही।
जाना भी चाहिए आपको।
मैं कैसा है घर क्या है, मैं तो कभी आदिल तो मुझे।
राखी की जान को है खतरा। Rakhi Sawant ले रही है बहुत बड़ा रिस्क अपनी ससुराल मैसूर जाकर। राखी का कहना है कि मुझे आदिल के घर जाना यानी कि अपने घर जाना है, मेरी ससुराल है। राखी अपने और आदिल के रिश्ते के सारे प्रूफ लेकर मैसूर पहुंच रही हैं। राखी के चाहने वाले काफ़ी ऐसे कमेंट्स करते नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि राखी को नहीं जाना चाहिए मैसूर, आदिल की फैमिली राखी को नुकसान पहुंचा सकती है। आखिर राखी क्यों अपनी जान के साथ खिलवाड़ कर रही है? राखी का दुर्रानी फैमिली में जाना खतरे से खाली नहीं। आखिर क्यों जाना चाहती है राखी, जब आदिल यानी कि जिससे जिस हस्बैंड से शादी की है वो हस्बैंड ही राखी के लायक नहीं, तो क्यों ऐसे इंसान में प्यार ढूंढ रही है राखी? प्यार दिल से होता है, आदिल राखी से दिल से प्यार नहीं करता। राखी बहुत बड़ी गलती कर रही है ज़बरदस्ती आदिल की ज़िंदगी में आने के लिए। ज़िंदगी में आना इतना आसान नहीं है जब इंसान में प्यार ही नहीं हो। दोनों तरफा प्यार होता है जब ही रिश्ते आगे चलते हैं। पति पत्नी का रिश्ता एक दिन का नहीं होता, पूरी ज़िंदगी का होता है। राखी का खुद का कहना है कि आदिल बहुत मारता था, तो क्या अब आदिल राखी को छोड़ देगा और गुस्सा दिखाएगा, क्योंकि अब तो जेल जा चुका है। फैंस ने कमेंट के ज़रिए ये तक कहा कि राखी को अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करे, आगे बढ़ना चाहिए, ना कि पीछे देखना चाहिए। राखी एक स्ट्रांग लेडी है। ऐसे फ्रॉड लोगों के लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रही राखी। अगर आदिल का परिवार राखी को बहू मानता तो सबसे पहले आदिल का परिवार सामने आता और आदिल को समझाता। आदिल का परिवार चाहता ही नहीं है कि राखी आदिल की ज़िंदगी में आए, क्योंकि वो पहले ही इस रिश्ते से खिलाफ थे, जो कि आदिल ने चुपके से अपने यानी कि अपनी फैमिली के खिलाफ होकर राखी से शादी की। यही वजह थी कि आदिल इस रिश्ते को छुपा रहा था, जो राखी ने इसको वायरल कर दिया। अगर राखी अपना और आदिल के रिश्ते की सच्चाई सोशल मीडिया पर नहीं शेयर करती तो आज ही रिश्ता गुप्त रह जाता। राखी को जब मालूम चला बिग बॉस से आकर के आदिल का अफेयर किसी और लड़की से चल रहा है, तब राखी ने अपनी शादी का सच दुनिया को बताया। और आपकी क्या राय है, क्या राखी को अपने ससुराल जाना चाहिए? तो कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।